हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके YouTube channel Gautam study Adda पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज मैंने आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आया हूँ, भौतिकी से प्रकाश का टॉपिक लेकर के आया हूँ, light का टॉपिक लेकर के आया हूँ। इससे कुल 50 प्रश्न लेकर के आए हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप लोग देखिएगा, बहुत मजा आएगा। ये सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए, अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का लिंक दिया होगा, वहां से जाकर के आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर कीजिएगा। चलिए देर न करते हुए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, माध्यम के अपवर्तनांक पर निर्भर करता है प्रकाश का चाल। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, सूर्योदय के पहले एवं सूर्यास्त के बाद भी सूर्य दिखाई देता है, किस घटना के कारण? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही सूर्योदय के पहले एवं सूर्यास्त के बाद भी सूर्य दिखाई देता है। और एक और घटना होता है, जब सूर्य सूर्योदय होता है तो सूर्य लाल प्रतीत होता है, और जब सूर्यास्त होता है उस समय भी सूर्य लाल प्रतीत होता है, ऑरेंज कलर में, तो वो भी प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, वे वस्तुएं जिनका स्वयं का प्रकाश नहीं होता लेकिन उन पर प्रकाश डालने पर वे दिखाई देने लगती है, क्या कहलाती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अप्रदीप्त वस्तु कहलाती है। क्या कहलाती है? अप्रदीप्त वस्तु। क्वेश्चन नंबर चौथा है, लेंस को किसी द्रव्य में डुबाने पर उसकी फोकस दूरी व क्षम-, क्षमता दोनों बदल जाती है, किस पर निर्भर करता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, किस पर निर्भर करता है? अपवर्तनांक पर निर्भर करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, निम्नलिखित में से किस रंग का अपवर्तनांक सबसे कम होता है? तो किस रंग का अपवर्तनांक सबसे कम होता है? तो ऑप्शन सी, लाल का अपवर्तनांक सबसे कम होता है। आप लोग पढ़े होंगे VIBGYOR, V I B G Y O R, VIBGYOR आप लोग पढ़े होंगे, जिसमें कितना कलर होता है? सात कलर होता है। और V for violet, I for indigo, B for blue, G for green, Y for L yellow, O for orange और red for R for red होता है। और अपवर्तनांक जो है वो इधर से इधर जाने पर कम होता है और इधर से इधर आने पर बढ़ता है। और एक और होता है अपवर्तनांक के साथ साथ इसका प्रकीर्णन भी जो होता है वो इधर से अगर इधर जाएंगे तो प्रकीर्णन क्या होगा, कम होता है, और इधर से इधर जाएंगे तो प्रकीर्णन ज़्यादा होता है। यानी वॉयलेट का प्रकीर्णन ज़्यादा होता है और अपवर्तनांक भी ज़्यादा होता है, और रेड का प्रकीर्णन कम होता है और अपवर्तनांक भी कम होता है, और रेड का प्रकीर्णन रेड का कम होता है, लाल का प्रकीर्णन कम होता है, इसीलिए इसको टावर में यूज किया जाता है रेड कलर को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छठा। जब वर्षा की बूंदों पर स्थित होने वाली सूर्य की किरणों का दो बार अपवर्तन एवं एक बार परिवर्तन होता है तो कौन सा इंद्रधनुष बनता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्राथमिक, प्राथमिक इंद्रधनुष बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सातवां है, निम्नलिखित में से द्वितीय इंद्रधनुष में अंदर की ओर कौन से रंग होते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अंदर की रंग द्वितीय इंद्रधनुष में लाल होता है। द्वितीय इंद्रधनुष में अंदर की ओर का रंग जो होता है वो लाल होता है। क्वेश्चन नंबर आठवां देख लीजिए, निम्नलिखित में से प्राथमिक इंद्रधनुष में कौन सा रंग बाहर की ओर होता है? तो दोस्तों प्राथमिक इंद्रधनुष में बाहर की ओर कौन सा रंग होता है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा हरा, ऑप्शन सी हरा हो जाएगा। प्राथमिक इंद्रधनुष में बाहर की ओर जो रंग होता है वो होता है हरा होता है, और द्वितीय इंद्रधनुष में अंदर की ओर जो रंग होता है वो होता है लाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नौवां, प्रकाश कैसी तरंग है? मतलब प्रकाश जो है कैसा तरंग है? तो आपका आंसर होगा ऑप्शन डी अनुप्रस्थ। प्रकाश जो है अनुप्रस्थ तरंग है और ध्वनि जो है अनुदैर्ध्य तरंग है। क्वेश्चन दस, सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो आप लोग टेंथ क्लास में, नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे सोलर कुकर में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है। लेंस का नहीं किया जाता है, दर्पण का प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार सोलर कुकर से जो है भोजन जल्दी पक जाता है, उसमें कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अवतल दर्पण। अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है सोलर कुकर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गुलाब, लाल गुलाब को जब हरा शीशा के माध्यम से देखा जाता है तो वह कैसी दिखाई देती है? गुलाब जो होता है लाल होता है, जब लाल गुलाब को हरा शीशा के माध्यम से देखा जाता है तो वह कैसी दिखाई देती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी काला। कैसा दिखाई देगा? काला दिखाई देगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं, निम्न में से किसने कहा था वर्ण विक्षेपण किसी पारदर्शी पदार्थ में भिन्न भिन्न रंगों के प्रकार के भिन्न भिन्न वेग होने के कारण होता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, न्यूटन। न्यूटन ने यह कहा था दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अपवर्तन दर्पण में अगर वस्तु फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच रखा जाए तो प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी? जब अवतल दर्पण में वस्तु को फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच रखा जाता है तो प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वक्रता केंद्र एवं अनंत के बीच बनेगा। प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? वक्रता केंद्र एवं अनंत के बीच। क्वेश्चन नंबर चौदह है, यदि कोई व्यक्ति भी चाल से दर्पण की ओर चलता है तो उसे दर्पण में अपना प्रतिबिंब किस चाल से अपनी ओर आता हुआ नजर आएगा? तो आपका आंसर हो जाएगा option A, two V, two V चाल से जाएगा। देखिए आप इधर से जा रहे हैं और इधर ये आपके सामने दर्पण है, तो इधर से जो आपका प्रतिबिंब होगा वो भी आपकी तरफ बढ़ते आएगा। तो आप भी वेग से जा रहे हैं, प्रतिबिंब भी भी वेग से आ रहा है, तो क्या हो जाएगा? टू भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से अवतल लेंस की क्षमता क्या होती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऋणात्मक। अवतल लेंस का क्षमता जो होता है वो ऋणात्मक होता है और उत्तल लेंस का क्षमता होता है धनात्मक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किन रंगों को प्राथमिक रंग कहते हैं? तो आप लोग पढ़े होंगे प्राथमिक रंग किसे कहा जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, नहला। लाल, हरा, नीला, इसको कहा जाता है नहला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से प्रकाशीय तंतु का प्रयोग किस लिए किया जाता है? प्रकाशीय तंतु का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। इनमें से सभी में प्रयोग किया जाता है प्रकाश तंतु का, यानी शरीर के अंदर लेजर किरणों को भेजने में, मनुष्य के शरीर के आंतरिक भागों का परीक्षण करने में, प्रकाश सिग्नल के दूरसंचार में, सभी में प्रयोग किया जाता है प्रकाश तंतु का, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर, हीरा का चमकना किसका उदाहरण है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरा जो है वो चमकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और दोस्तों बालू का भी चमकना होता है, जो बालू का चमकना, बालू जो है चमकता है वो प्रकीर्णन के कारण ही चमकता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां है, निम्नलिखित में से किस रंग का प्रकाश का वेग सबसे कम होता है? किस रंग के प्रकाश का वेग सबसे कम होता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बैगनी। बैगनी के, बैगनी रंग के प्रकाश का वेग जो होता है वो कम होता है और लाल रंग के प्रकाश का वेग जो होता है वो अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, किस रंग में प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो मैंने आपको बताया था भी आई बी, जी, वाई, ओ और आर। तो प्रकाश का जो प्रकीर्णन होगा वो इधर जाने पे क्या होगा? कम होगा, और इधर आने पर प्रकाश का प्रकीर्णन ज़्यादा होगा, यानी वॉयलेट कलर का प्रकाश का प्रकीर्णन ज़्यादा होगा और अपवर्तनांक भी ज़्यादा होगा, और रेड कलर के यानी लाल कलर का प्रकाश का प्रकीर्णन कम होगा और अपवर्तनांक भी कम होगा। और इसीलिए इसका प्रयोग किया जाता है टावरों में, लाल बल्ब का प्रयोग किया जाता है, प्रकीर्णन कम होता है, बिखेरता कम है इस कारण। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, बैगनी। बैगनी रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां देख लेते हैं। आकाश का रंग नीला किसके कारण होता है? तो आप लोग पढ़े होंगे आकाश का रंग, ऑप्शन डी, प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से लेंस कितने प्रकार के होते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दो प्रकार के होते हैं, उत्तल और अवतल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईसवा, प्रकाश के व्यतिकरण का सिद्धांत सर्वप्रथम किसने दिया? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, व्यतिकरण का सिद्धांत किसने दिया था? थॉमस यंग ने दिया था सर्वप्रथम। क्वेश्चन नंबर 24 है, सोडियम परावर्तक लैंप में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है, यानी उपयोग किया जाता है सोडियम परावर्तक लैंप में? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है सोडियम परावर्तक लैंप में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पच्चीसवां, निम्नलिखित में से रंगीन टेलीविजन में किन रंगों का मिश्रण होता है? तो देखिए दोस्तों, रंगीन टेलीविजन में क्या होता है? प्राथमिक रंग होता है, प्राथमिक रंगों का मिश्रण होता है। और प्राथमिक रंग क्या है? नहला, न ह ला, यानी नीला, हरा और लाल। तो नीला, हरा, लाल कौन सा है? ऑप्शन डी, लाल, हरा एवं नीला, ये टीवी में प्रयोग किया जाता है नहला का। क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं, गोलीय दर्पण कितने प्रकार के होते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दो प्रकार के होते हैं गोलीय दर्पण, उत्तल और अवतल। क्वेश्चन नंबर 27, आपसे क्वेश्चन घुमा करके भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 27 है, यदि समतल दर्पण में 360 बटा एक्स का मान एक विषम संख्या हो और दोनों दर्पणों के बीच के कोण समद्विभाजक पर नहीं हो तो उसके लिए कौन सा सूत्र उपयुक्त होगा? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, 360 बटा एक्स, 360 बटा एक्स सूत्र लगेगा। आप लोग पढ़े होंगे एन बराबर क्या होता है? 360 बटा थीटा, और माइनस वन होता है। क्वेश्चन नंबर 28 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किन रंगों के समूह को द्वितीय रंग कहते हैं? तो देखिए दोस्तों, प्राथमिक रंग तो आप लोग पढ़ लिए जो टीवी में उपयोग किया जाता है, नहला, नीला, हरा, लाल। अब आगे आपके सामने द्वितीयक रंग किसे कहा जाता है, किन रंगों के समूह को कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पास ऑप्शन ए, पीला, मैजेंटा एवं पीकॉक नीला। देखिए दोस्तों, तीन कलर है यहाँ भी, पीला, मैजेंटा एवं पीकॉक नीला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीसवां है, नीला और पीला को मिलाने पर कौन सा रंग बनता है? नीला और पीला को मिला दीजिए तो आपका बन जाएगा सफेद, ऑप्शन सी होगा सही। क्वेश्चन नंबर तीस है, प्रकाश का परावर्तन के संदर्भ में अगर आपतन कोण 60 डिग्री हो तो परावर्तन कोण कितना होता है? तो देखिए दोस्तों, अगर ये आपका प्लेट है, यहाँ पर प्रकाश पड़ता है तो आपतन कोण बराबर क्या होता है? परावर्तन कोण। आपतन कोण बराबर क्या होता है? परावर्तन कोण। ये हो गया आपतन कोण और ये हो गया आपका परावर्तन कोण। अगर ये आपका 60 डिग्री है आपतन कोण, तो अगर परावर्तित हो रहा है तो परावर्तन कोण भी कितना हो जाएगा? 60 डिग्री होता है। आप लोग पढ़े होंगे I equal to are, आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option D, 60 degree. Question number इकतीसवां देख लेते हैं। निम्नलिखित में से जो वस्तु सभी रंगों को परिवर्तित कर देती है वह कैसी दिखाई देती है? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? सफेद। ये तो आसान है, सफेद दिखाई देगा। सफेद जो है सभी रंगों को परावर्तित कर देता है। और गर्मियों के दिनों में सफेद प्रयोग किया जाता है। सफेद कपड़ा क्यों पहना जाता है? क्योंकि वह सूर्य से आने वाली प्रकाश को भी परावर्तित कर देता है, इसलिए गर्मी के दिनों में हमें सफेद कपड़ा पहनना चाहिए। और काला रंग का जो होता है कपड़ा वो प्रकाश को एब्जॉर्ब करता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीसवां देख लेते हैं, प्रकाश किस रूप में संचालित होती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में संचालित होती है। यहाँ संचालित पूछा है तो विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में संचालित होती है प्रकाश। और प्रकाश कैसा तरंग होता है? तो वो होता है अनुप्रस्थ तरंग, और ध्वनि जो होता है अनुदैर्ध्य तरंग होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीसवां है, प्रकाश तरंगे निर्वात में कैसे संचालित हो सकती है, इसकी व्याख्या सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हाइगेंस। हाइगेंस के द्वारा इसका व्याख्या किया गया था कि प्रकाश तरंग जो है निर्वात में कैसे संचालित करेगी। क्वेश्चन नंबर चौंतीसवां है, किसके अनुसार प्रकाश ऊर्जा के छोटे छोटे बंडलों के रूप में चलता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रकाश का फोटोन सिद्धांत। प्रकाश का फोटोन सिद्धांत के अनुसार कहा गया है कि प्रकाश ऊर्जा के छोटे छोटे बंडलों के रूप में चलता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, प्रकाश का विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत किस गुणों की व्याख्या नहीं करता है? प्रकाश का जो है विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत जो है वो किस गुणों की व्याख्या नहीं करता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रकाश विद्युत प्रभाव। प्रकाश विद्युत प्रभाव का व्याख्या नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर 36 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से इंद्रधनुष किस प्रक्रिया के कारण बनती है? मैंने आपको पहले भी बताया कि किस कारण बनती है इंद्रधनुष, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण इंद्रधनुष बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, तारपीन तेल में प्रकाश की चाल क्या होती है? और ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन। तारपीन तेल में प्रकाश की चाल क्या होती है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो दशमलव जीरो चार गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, प्रकाश की तरंग सिद्धांत को किसने प्रस्तुत किया था? तो प्रकाश की तरंग सिद्धांत को किसने प्रस्तुत किया था? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हाइगेंस। हाइगेंस के द्वारा प्रस्तुत किया गया था प्रकाश का तरंग सिद्धांत, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, प्रकाश को अवरोध के किनारे पर थोड़ा मोड़कर उसकी छाया में प्रवेश करने की घटना क्या कहलाती है? तो ये परिभाषा जो है वो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश का अपवर्तन का ये परिभाषा है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चालीस देख लेते हैं, प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले किसने की थी? प्रकाश के वेग, ये भी क्वेश्चन आपको बार बार देखने को मिलता होगा। प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले किसने किया था? तो ऑप्शन सी, रोमर के द्वारा किया गया था प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, प्रकाशीय गेज निम्नलिखित सिद्धांत पर कार्य करता है। किस सिद्धांत पर कार्य करता है प्रकाशीय गेज? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, परावर्तन। प्रकाश के परावर्तन के सिद्धांत पर प्रकाशीय गेज काम करता है। क्वेश्चन नंबर बयालीस देख लेते हैं, प्रकाश की कोई किरण प्रकाशतः सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाती है तो क्या होता है? तो दोस्तों जब प्रकाश की कोई किरण सघन माध्यम से यानी पानी से विरल माध्यम यानी वायु में प्रवेश करेगी तो क्या होगा? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नॉर्मल से दूर मुड़ेगी। जब पानी से हवा में जाएगा, ये देखिए आपके सामने क्या है, ये मान लीजिए पानी है और यहाँ प्रकाश का किरण जो है जा रहा है और ये आपके सामने हवा है दोस्तों, तो ये जाना चाहिए ऐसे, मगर क्या होगा, ये दूर हट जाएगा, दूर मुड़ेगा। और जब सघन माध्यम से, ये तो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रहा है तो दूर हट जाएगा, और जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में आएगा, ये मान लीजिए ये हवा है और ये आपका माध्यम है और ये पानी है, ये वाटर है, तो अगर हवा से पानी में आ रहा है तो आना चाहिए आपको ऐसे, मगर ये क्या हो जाएगा, ये आपका मुड़ जाएगा नॉर्मल की तरफ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तैतालीस है, मछुआरे को तालाब के किनारे मछली को भाले से मारने की कोशिश में उसे क्या करना चाहिए? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मछली को मछली के नीचे ध्यान लगाना चाहिए, मछली के नीचे ध्यान लगाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, तड़ित की चमक उसकी गर्जन सुनाई देने से पहले दिखाई देती है क्योंकि, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, प्रकाश की गति ध्वनि की गति से अधिक होती है। प्रकाश का गति होता है तीन गुना दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड, तीन गुना दस पे पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। और ध्वनि का जो गति होता है वो होता है तीन सौ तैतालीस, थ्री फोर थ्री, तीन सौ तैतालीस मीटर पर सेकेंड होता है। देखिए क्या हो गया, प्रकाश का वेग अधिक हो गया और ध्वनि का वेग कम हो गया, तो इसलिए आपको बिजली का चमक पहले दिखाई देता है और गर्जन बाद में सुनाई देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीसवां है, एक उत्तल दर्पण के सामने रखी एक सीधी वस्तु का प्रतिबिंब होगा हमेशा कैसा होगा? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, काल्पनिक, सीधा और वस्तु से छोटा होगा। जब एक उत्तल दर्पण के सामने एक सीधी वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब जो होता है काल्पनिक, सीधा और वस्तु से छोटा, इसलिए उत्तल दर्पण का प्रयोग जो है साइड मिरर के रूप में किया जाता है। आप लोग देखे होंगे गाड़ी के साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसका जो प्रतिबिंब होता है वो काल्पनिक, सीधा और वस्तु से छोटा बनता है। चलिए क्वेश्चन नंबर छियालीस देख लेते हैं। एक अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र से जाने वाली किरण के लिए आपतित कोण होगा, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सीधा इसका आंसर हो जाएगा जीरो डिग्री। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देख लेते हैं, सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option D, Z Johnson. Z Johnson ने सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किया था और सूक्ष्मदर्शी से सूक्ष्म वस्तुओं को देखा जाता है, जैसे कि जीवाणु, कोशिका, कवक, ये सबको। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, बाइनोक्यूलर दूरबीन का प्रयोग किया जाता है दूर की वस्तुओं को देखने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचास है, दृष्टि का हाइपरमेट्रोपिया यानी दूर दृष्टि दोष किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? तो दूर दृष्टि दोष को किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तल लेंस। उत्तल लेंस का अगर चश्मा पहनेंगे तो दूर दृष्टि दोष ठीक हो जाएगा, हाइपरमेट्रोपिया ठीक हो सकता है। चलिए आज का आखिरी और लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास। और निकट दृष्टि दोष रहेगा तो अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे।
क्वेश्चन नंबर 50 है, दो समांतर दर्पणों के बीच कितने प्रतिबिंब देखे जा सकते हैं? तो दो समांतर दर्पणों के बीच कितने प्रतिबिंब देखे जा सकते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई, अनंत। अनंत प्रतिबिंब बनेगा जब दो समांतर दर्पण होगा। जब दो दर्पणों को समांतर में रखेंगे तो वो अनंत प्रतिबिंब बनाएगा। जैसे कि देखिए एन बराबर क्या होता है, 360 डिग्री बटा थीटा, और यहाँ थीटा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो 360 बटा जीरो, और जीरो तीन सौ साठ बटा अगर जीरो नीचे रहे तो क्या हो जाता है, इन्फिनिटी हो जाता है। इसलिए आपका आंसर होगा अनंत। तो चलिए यहाँ आपका सारा क्वेश्चन समाप्त होता है प्रकाश से। अब मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक भी कुछ प्रकाश का क्वेश्चन और बचा हुआ है लेकर के आऊँगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा, कोरोना वायरस से बचे रहिएगा, स्टे होम स्टे सेफ।